हमारे देश में ऐसे अनेको योधा रहे हैं जिनका अपना एक अलग ही इतिहास रहा है भले ही वो योधा आज हमारे बीच में नहीं है लेकिन उनकी वीर्ता की गाथा इतिहास के पन्नों में दर्ज है इनी वीर योधाओं का संदेश जन जन तक पहुंचाने के लिए विभिन कारेकरम भी आयोजित किये जाते रहे हैं इसी के मदनजर दिली के किराड़ी इलाके में भी वीर योधाओं में शुमार महानायक वीर लोरे की कथा को लेकर एक रंगा रंग कारेकरम का आयोजित किया गया पुर्व निगम पार्शद रामदयाल महतो की अध्यक्ष्टा में आयोजित इस कारेकरम में भोजपूरी प्रसित गाई का देवी मुख्य तोर पर उपस्टित रही जिन्होंने अपने सुरो के जादू से लोगों के बीच अपना जल्वा बिखे रहा और सभी जूमते नाजते नजराए साथ इस मौके पर सुप्रिम कोड के चर्चित वकील डॉक्टर एपी सिंग भी उपस्टित हुए और उन्होंने भी वीर लोरी के इतिहास को जन जन तक पहुचाने के लिए हर इस्तर पर कानूनी लडाई का भी साथ देने की बात कही इस दुरान सभी लोगों ने महा युद्धा वीर लोरी के इतिहास पर रोशनी डालने का परियास किया और कहा कि आज जरूत है कि जन जन तक वीर लोरिक की गाथा को पहुंचाया जाए। और दुनिया में जो चाहोगे हो सकता है क्योंकि लोरिक ऐसा महानी अधा थे कि उन्होंने अठारा लड़ाय लड़ा और बारो सो साल पहले और एक भी पराजित नहीं हुए और तीन सक्ति एक सिधी नहीं लोरिक के साथ तीन सिधी था एक तो वह दुर्गां का भग था बहु एक तलवार में बहुत विशार चटान को चीर दिया और तीन परतमान में इतिहास में महजूद हैं जोरिक जी थे वो काफी मतलब जिसको बोलेंगे बहुत बड़ी योद्धा थे और काफी वीर थे उन्होंने बहुत सारे ऐसे कारनामे किये जिसे लोग याद करते हैं जैस अपनी तरफ से उनको बहुत चर्ण शपर्ष करना चाहूंगी और ऐसे वीर लोग हमारे भारत में पैदा हुए उनका जन्म बलिया में हुआ और फिर उनकी वाइफ थी उनका कनेक्शन बिहार से भी रहा था तो यह काफी प्राउड होता है कि जब हमारे तरफ के लोग इस इतिहास हमारे देश का इतना महान रहा है लेकिन पिछले सरकारों का कहें इतिहासकारों का कहें इतिहासकारों की गलतियां कहें उनकी कमियां कहें दबाओ कहें प्रभाओ कहें प्रेशर कहें या अंग्रेजियत की मानसिक्ता कहें हमारे इतिहास को दबाया गया बदला गया आज बड़ी खुशी की बात है यहां कि माद्धम से मैं यही कहना चाहता हूं इस तरह के सांस्कृतिक कारक्रमों से हमारे समाज जो किरारी विधान सवाच्षेत्र या बाहरी दिल्ली विधान सवाच्षेत्र उत्तरपश्मी संसदिये छेत्र का यह हिस्सा माना जाता है कई लोग इसे पिछला काय देते हैं लेकिन आएसे इतिहासिक और सामाजिक कारक्रम होते हैं जो दिल्ली कहने भागों में भी नहीं होते हैं वो लीक के फकीर हैं लेकिन बहुत अच्छा रहा कि यहां से ऐसे इतिहास को निकाला जा रहा है गोरतलबे की वीर लोरिक का जनम उत्तर प्रदेश के बल्या जिले के गवरा गाउं में छत्रिय यदुवंशी अहिर घराने में हुआ था प्रेम के पती कहे जाने वाले वीर लोरिक योग माया मा भवानी के बहुत बड़े भक्त थे और उन्हें स्वेम मा का अशिरवात प्राप्ता आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मारकुंडी पहाडियों पर सोनभद्र से लगबख पांच किलोमेटर दूर लोरिक और मंजरी के प्रेम और शोड़े का प्रतीक पत्थर जो इस्थाने लोगीत लोरिकी के मुखे पात रहें ऐसी मानिता है कि वीर लोरिक अपने प्रेम मंजरी के कहने पर एक चिन के तोर पर अपने तलवार से एक ही जटके में एक बड़ी सी चटान को काड़ जा था और उसको पार करके वह आगे निकल गए जिसे आज वीर लोरिक पत्थर के नाम से भी जाना जाता है डिली से अपने सयोगी दीपक ठाकुर के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट हम बतन टीवी